नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज पीआर और मैं हूं प्रीति। lalu prasad yadav के दोषी करार होते ही उनके बड़े लाल tej pratap yadav का गुस्सा फूटा और गुस्से में उन्होंने केंद्र सरकार से लेकर के राज्य सरकार को चेतावनी दे डा-, दे डाली है। उन्होंने कहा है कि उनके पिता को जानबूझ करके जेल की सलाखों के पीछे रखा जा रहा है, जबकि असली भ्रष्टाचारी तो बाहर खुलेआम घूम रहे हैं। उन्होंने अपनी बातों में कई लोगों पर निशाना साधा है, लेकिन उन्होंने एक बड़ा ऐलान भी कर दिया है कि 21 फरवरी से अब वो पूरे बिहार राज्य में न्याय यात्रा की शुरुआत करेंगे। क्या कुछ कहना है उनका, वो आप सुनिए।
घोटाले पूरे बिहार सरकार कर रही है। सृजन घोटालों का क्या हुआ, नीरव मोदी का क्या हुआ, अंबानी का क्या हुआ, माल्या का क्या हुआ, इन लोग सब लोग घोटाले किए हैं और गरीब गुरबा का पैसा ये लोग खा करके बैठी है केंद्र सरकार, और पूरी पूरी अपना ब्रांडिंग कराती है, अपने बाह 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 बाही लुटवाने का काम करती है। और बिहार सरकार भी यही काम करती है। बिहार सरकार भी ना जाने कितने घोटाले किए हैं। शिक्षा में घोटाले पे घोटाले हुए हैं, स्वास्थ्य में घोटाले पे घोटाला हुआ है, सृजन घोटाला का अता पता नहीं है। तो पूरे तरीके से और बिहार को पूरे तरीके से बर्बाद करने का काम किया। और नीतीश कुमार के ऊपर खुद हत्या का आरोप है, क्यों नहीं नीतीश कुमार को जेल भेजा गया?
आपने सुना tej pratap yadav के बयानों को। tej pratap yadav ने सीधे तरीके से बताया है कि उनके पिता lalu prasad yadav को न्याय दिलाने के लिए वो न्याय यात्रा की शुरुआत करेंगे, जिसकी शुरुआत 21 फरवरी से होगी। 21 फरवरी से वो न्याय यात्रा की शुरुआत करेंगे, जिसमें वो lalu prasad yadav के किए गए कामों का प्रचार प्रसार करेंगे और साथ ही अपने पिता lalu prasad yadav के लिए न्याय की गुहार भी लगाने वाले हैं। इसके लिए उन्होंने एक टोल फ्री नंबर भी जारी किया है। जितने भी लोग हैं वो इस टोल फ्री नंबर के जरिए उनसे जुड़ भी सकते हैं इस न्याय यात्रा में। बता दें कि उन्होंने सृजन घोटाले और कई सारे घोटालों की भी चर्चा की है और कहा कि इन घोटालों को करने वाले तो लोग बाहर घूम रहे हैं, जिसमें कई बड़े-बड़े नेता भी शामिल हैं। उन्होंने पीएम मोदी से लेकर के कई सारे नेताओं को घेरने की कोशिश की है और साथ ही ये कहा है कि उनके पिता को जेल की सलाखों के पीछे जानबूझ करके रखा जा रहा है। बता दें कि कल जैसे ही lalu prasad yadav के दोषी करार होने की खबर सामने आई, राबड़ी आवास में सन्नाटा पसर गया, उनके समर्थकों में मायूसी छा गई, कई समर्थकों तो फूट फूट कर रोने लगे। जगदानंद सिंह जो कि राजद के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्होंने तो ये तक कह दिया है कि वो इस मामले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, क्योंकि किसी को भी उम्मीद नहीं थी कि वो lalu yadav उम्र के इस पड़ाव में भी जाकर के जेल जाने मिलेगा। हालांकि अभी फैसला नहीं आया है कि lalu prasad yadav को कितने साल की सजा मिलेगी। तो सभी की निगाहें 21 फरवरी पर टिक गई है। 21 फरवरी को lalu yadav को कितनी सजा मिलेगी इसकी भी खबर आएगी और 21 फरवरी वो दिन भी है जिस दिन से tej pratap yadav न्याय यात्रा की शुरुआत करने वाले हैं। तो देखना ऐसे में अहम हो जाता है कि 21 फरवरी का दिन कैसा होता है। इस खबर में इतना ही। आप बने रहे NEWS PR के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। धन्यवाद।